महाराष्ट्र के रत्नागिरी के एक रूढ़िवादी मुस्लिम परिवार से ताल्लुक रखने वाली एक्ट्रेस आज टेलीविज़न इंडस्ट्री का एक जाना माना नाम बन चुकी है। हम बात कर रहे हैं Kundali Bhagya में सृष्टि अरोरा का किरदार निभा रही एक्ट्रेस अंजुम फकीह की। अंजुम ने टीवी शो tere sehar me और एक था राजा एक थी रानी जैसे शोज में काम करके अपनी अलग पहचान बना ली है। अंजुम फकीह आज 12 सितंबर को अपना 31वां बर्थडे सेलिब्रेट कर रही है। अंजुम ने यह खास दिन अपने परिवार के साथ सेलिब्रेट किया। वाइट कलर का ऑउटफिट पहने बर्थडे सेलिब्रेशन के दौरान अंजुम बेहद खूबसूरत लग रही है। वहीं परिवार के साथ वो बेहद खुश भी नजर आ रही है। वैसे आपको बता दें, आज टेलीविज़न पर इतना नाम कमा चुकी अंजुम के लिए ये सफ़र इतना आसान नहीं था। इस मुकाम तक पहुंचने के लिए अंजुम को काफ़ी कुछ झेलना पड़ा था। दरअसल अंजुम की फैमिली काफ़ी रूढ़िवादी सोच की थी। परिवार टेलीविज़न के बिल्कुल खिलाफ था, जिसके कारण 14-15 साल की उम्र तक अंजुम ने कभी टीवी नहीं देखा था। काफ़ी जिद करने के बाद उनके अब्बू टीवी तो ले आए, लेकिन इस बात से खफा होकर अंजुम के दादा दो साल तक उनके घर नहीं आए। अंजुम ने एक इंटरव्यू में बताया था, मेरे पिताजी चाहते थे कि हमें अच्छी शिक्षा मिले, लेकिन जब साल 2009 में मैंने मॉडलिंग करने के बारे में बताया तो घर में तूफान आ गया। उनके पापा काफ़ी दुखी हो गए। अंजुम के पापा ने कह दिया कि अगर अंजुम शोबीज में गई तो उन्हें घर छोड़ना पड़ेगा। अंजुम ने अपना बुर्का अलग रखा और बैग लेकर घर छोड़ दिया। मुंबई में स्ट्रगल के दिनों में वह एक परफ्यूम की शॉप पर सेल्स गर्ल का काम करने लगी। अंजुम ने बताया कि कई बार उनके पास खाने के लिए पैसे नहीं होते थे, लेकिन उन्होंने कभी घर वालों को फ़ोन नहीं किया। अंजुम को जब पहला मॉडलिंग असाइनमेंट मिला तो उन्होंने घर वालों से इस बात को शेयर किया, लेकिन घर वालों को जैसे ही पता चला कि इस मॉडलिंग प्रोजेक्ट में उन्हें बिकनी पहननी पड़ेगी तो घर वालों ने अंजुम से बात करना बंद कर दिया। टीवी की दुनिया में जैसे जैसे अंजुम का नाम होता गया, वैसे वैसे परिवार की नाराज़गी भी कम होती गई। अंजुम कहती है, टीवी पर उन्हें सलवार सूट में देखकर घर वालों को काफ़ी सुकून मिलता है। इतना संघर्ष झेलकर अंजुम आज जिस मुकाम पर पहुंची है वो वाकई काबिले तारीफ है। हम अंजुम को उनके जन्मदिन पर ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं। टेलीविज़न की और भी चटपटी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें टेली खबरें।